अब हम कुछ questions करते हैं, जिसमें हम भली भाती अच्छे से देख सकते हैं, कि triangles के classification को हमने समझा या नहीं समझा, तो पहला question हम से यह कहता है कि यहाँ पे एक triangle दिया हुआ है, और यहाँ पे एक चोटा सा symbol बना गया है, और I hope कि आपको पता हुआ symbol का क्या मतलब होता है, तो अ ka-lel ac, यह होगा 90 degrees, ठीक है, तो इस टाइंगल में एक आंगल 90 degree हो गया, अब हम से क्या कहा गया है, कि classify triangle ABC by its angle, तो यह acute angle नहीं है क्योंकि इसमें 90 degree है, obtuse angle, obtuse angle triangle हो होता है, जिसमें एक आंगल 90 degree से ज्यादा होता है, तो यह हुआ right angle triangle, क्यों, क्योंकि इसमें एक आंगल 90 degree ही है लेट सी हम लोग सही है या नहीं लेट्स चेक एंड ये आवांसा इस करेक्ट लेट्स को तो नेक्स क्वेशिशन क्लासिफाइट रेंगल डी एफ बाइट्स अंगल अगें तुमको यहां पर एक 90 डिग्र दिख रहा है तो इसमें तो चेक करने के कोई जरूरत नहीं हम खुल्स में तो मांलो तुम यह तुम्हारा बेश से मालो ओ यह तुम्हारा बेस लाइन हुआ अगर मुझे इसके नंक भी सūीं मिट्ज करता तो ठीक इस दिनन Ale गत अबczenie इसी ट्रांगल में एक आंगल 90 डिग्री से ज्यादा हो जाए ग्रेटर दें 90 डिग्री तो आप्ट्यूस आंगल ट्रांगल हो जाएगा चलो एक और क्वेशन देख लेते हैं कि मानलो यह हमें दिया हुआ है अब यह तो इसमें तो आंगल्स भी दे दिया हमें यह 44 डिग्री है 68 डिग्री इसे अब हमको इसको इसके आंगल के बेसिस पे लोगताइव तो हमने टेनों आंगल यह से कम है अईज हden ग्रिग्री में side lens दे दिये गए अब हमें इसको classify करना है कि select all that apply अब यहां पर ध्यान देना कि हमें वो सारे चीज सेलेक्ट करने हैं जो यहां पर applicable है पहला यहां पर 5 है यह 5 है मतलब यह 5 cm लंबाए कोई भी उनित तो मान सकते हो यहां पर दिया नहीं हुआ तो हम उचलों 5 cm मान लेते हैं यह 5 cm यह 4 cm यह 5 cm तो हम देख सकते हैं कि यहां पर 2 sites equal हैं यह इसके पराबर हैं तो क्या यह equilateral होग होगे और लेट्स चेक और हमारा अंसर सही है गुट अगली काटेगरी पर देखते हैं यह हमें क्या क्या दिखा रहा है यहां पर क्लासिफाइदे ट्रांगल्स बिलोव ऐस्कीली और इसको जली-जली निप्टा देते हैं स्कीलीन यहां पर तीनों साइड इक्वल हैं तो यहां देखो यहां तो at least two sides हैं क्योंकि यहां तो तीनों साइड हैं तो यह Isocellas triangle तो होगा ही लिकिन इसको हम generally क्या बोलेंगे disaster YOU festa reconstruct AA.. ट्रायांगल ठीक है यह Isocellas triangle का special case हूआ Isocellas triangle इसलिए Isocellas triangle भी होगा यह यहां पर दो sides equal हैं यह वाली और यह वाली तो यह तो isosilis हो नहीं है लेकिन यहां कोई भी side equal नहीं है इसलिए यह scalene triangle हो जाएगी चल्द चेक करते हैं और यह हमारा answer सही है